साथियों, आप सभी का अपने YouTube channel computer Gyan classes में स्वागत है। साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ट्रिपल सी में कुछ important full form के बारे में, जो ट्रिपल सी और O Level के एग्जाम में ज़्यादातर पूछे जाते हैं। तो, तो चलिए नंबर एक पर हमारा आता है U P I. U P I का यहाँ पर full form है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। यहाँ पर देखिए मैं ऑप्शन आपको नहीं दूंगा, यहाँ पर मैं डायरेक्टली आपको full form, full form बताने की कोशिश करूँगा, जिससे आप लोग कम समय में ज़्यादा पढ़ सके, ठीक है। तो यहाँ पर जो यूपीआई है, यूपीआई का जो पूरा नाम होता है वो होता है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस होता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हमारा आता है अगला full form A E P S. A E P S का पूरा नाम क्या होता है? ए ई पी एस का मतलब होता है आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम, ठीक। नेक्स्ट हमारा है N P C I. N P C I का मतलब होता है national payment corporation of India, ठीक है। नेक्स्ट आता है N E F T. N E F T का पूरा नाम होता है नेफ्ट का नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र होता है। और इसी के साथ अगला हमारा है R T G S. R T G S का मतलब होता है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट होता है, रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट, ठीक। अगला है भीम। भीम का पूरा नाम होता है भारत इंटरफेस फॉर मनी होता है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये full form है, इसको सब लोग याद कर लीजिएगा, एग्जाम में पूछ भी सकता है, वैसे ज़्यादातर एग्जाम में यही सब पूछे जा रहे हैं, ठीक है। अगला है P O S. P O S का मतलब होता है पॉइंट ऑफ सेल होता है, ठीक है। मतलब एक ऐसा स्थान होता है जहाँ पर एक क्रेता और विक्रेता के बीच लेन देन की प्रक्रिया होती है, ठीक है, उसी को पॉइंट ऑफ सेल कहते हैं। अगला आता है इसके बाद हमारा नेक्स्ट full form, इसमें अगला है उमंग ऐप। उमंग ऐप के बारे में उमंग का पूरा नाम पूछा है, तो यहाँ पर उमंग का पूरा नाम हो जाएगा unified mobile application for new age governance. कभी-कभी यहाँ पर उमंग में ए का मतलब पूछ लेता है, कभी-कभी उमंग में ए का मतलब पूछ लेता है, तो यहाँ पर ए का मतलब क्या हो जाएगा, एप्लीकेशन हो जाएगा, ठीक है। अभी आप लोगों से एग्जाम में इस तरीके से अगर आया क्वेश्चन कि उमंग में ए का क्या मतलब है, तो क्या बताएंगे, एप्लीकेशन बताएंगे। और जी का क्या मतलब होता है, जी का मतलब होता है जनरेशन से होता है, ठीक, सॉरी यार गवर्नेंस से होता है। जी का मतलब क्या होता है, गवर्नेंस से होता है। नेक्स्ट अगला हमारा है पिन। पिन का पूरा नाम क्या है, यहाँ पर पिन का पूरा नाम पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर हो जाएगा, ठीक। अगला है एटीएम। एटीएम का पूरा नाम होता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन होता है, ठीक। अगला है P to P. P to P का मतलब होता है पीयर टू पीयर, एक कनेक्शन होता है, ठीक है। अगला है S E T set. Set का पूरा नाम हो जाएगा सिक्योर इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शन होता है, ठीक है। अगला है A P R. A P R का पूरा full form होता है annual percentage rate, annual percentage rate होता है। अगला पूरा नाम हो जाता है इमीडिएट पेमेंट सर्विस हो जाता है, ठीक है, तत्काल भुगतान सेवा हो जाता है, ठीक है। अगला है I am का पूरा नाम। I am का पूरा नाम हो जाएगा यहाँ पर इंस्टेंट मैसेजिंग। इंस्टेंट मैसेजिंग मतलब जैसे व्हाट्सअप हो गया आपका, मैसेंजर हो गया, टेलीग्राम हो गया, इसको इंस्टेंट मैसेजिंग कहते हैं। मतलब जैसे ही मैसेज को हम यहाँ से सेंड करेंगे तुरंत प्राप्तकर्ता को क्या हो जाएगा, प्राप्त हो जाता है, जिसको इंस्टेंट मैसेजिंग के नाम से जानते हैं। अगला है N A double S C O M लिखा है, तो यहाँ पर इसका पूरा नाम हो जाएगा national association of software and services company, मतलब national association of software and services company हो जाएगा। अगला full form आता है O D F. O D F का पूरा नाम हो जाएगा ओपन डॉक्यूमेंट फॉर्मेट हो जाएगा। उसी के साथ अगला है D E S. D E S का मतलब हो जाएगा डाटा इंक्रिप्शन स्टैंडर्ड हो जाता है, ठीक। अगला हमारा आता है I M E I आता है, तो I M E I का पूरा नाम होता है इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंट आइडेंटिटी होता है। इसमें होता क्या है, ये मोबाइल का जो है पंद्रह सोलह सत्रह, मतलब तीन अंकों में भी हो सकता है, कभी कभी पंद्रह होता है, सोलह और ज़्यादातर सत्रह अंकों का कोड होता है, जिससे हम खोए हुए फ़ोन को क्या करते हैं, ट्रैक कर सकते हैं। और किसी भी फ़ोन का I M E I number check करने के लिए आपको स्टार दबाना है, हैश दबाना है और जीरो सिक्स हैश दबा देना है। इतना दबाने के बाद आपको उस फ़ोन का I M E I number पता चल जाएगा, ठीक है। स्टार है जीरो सिक्स हैश, ठीक। अगला हमारा आता है topic H M D. H D M D का पूरा नाम होता है head mounted display, head mounted display होता है, ठीक है। अगला है पी जी पी, मतलब इसका पूरा नाम हो जाएगा प्रेटी गुड प्राइवेसी हो जाएगा, ठीक। अगला आता है इसके बाद, अगला हमारा full form है वो है S E O C O, इसका मतलब होता है search engine optimization, search engine optimization हो जाता है। इसके बाद है सी ए ए एस, इसका मतलब हो जाएगा कम्युनिकेशन एज ए सर्विस। कभी कभी आप लोगों से ऐसे आई आई ए ए एस पूछ लिया जाता है, तो ये होता है इंफ्रास्ट्रक्चर एज ए सर्विस। और फिर पूछेगा पी ए ए एस, इसका मतलब हो जाएगा प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस, और ये हो जाएगा सी ए ए एस का मतलब कम्युनिकेशन एज ए सर्विस हो जाएगा, ठीक है। उसी प्रकार अगला हमारा आता है E A P F O, employees provident fund हो जाएगा, ठीक है, इसका पूरा नाम। अगला है N U U P, national unified U S S D platform होता है, ठीक है। आप लोगों को पता होगा यू एस एस डी कोड का पूरा नाम अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डाटा होता है। यू एस एस डी का पूरा नाम क्या होता है, अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डाटा होता है, ठीक है। असंरचनात्मक पूरक सेवा डाटा होता है। और यू एस एस डी कोड जो होता है ये स्टार से शुरू होता है और हैश पर ख़त्म होता है, ठीक है। इससे हम लोग मोबाइल का बैलेंस वगैरह चेक करने के लिए करते हैं। और बैंकिंग में जो U S S D code use होता है वो होता है स्टार निन्यानवे हैश होता है, ठीक है। ये सब याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है ये सब। अगला हमारा आता है P N G. P N G का पूरा नाम होता है पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स हो जाएगा, ठीक। अगला है जे पी ई जी, ये पी एन जी और जे पी जी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। इसका पूरा नाम हो जाएगा ज्वाइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप हो जाएगा, ठीक। अगला हमारा टॉपिक है इसके बाद अगला full form आता है यूटीएस का, इसका पूरा नाम हो जाएगा यूनिवर्सल ट्रांसफर और सिस्टम, है ना, यूनिवर्सल ट्रांसवर्स सिस्टम, ठीक। इसी के बाद अगला है B F D, B F D का यहाँ पर पूरा नाम हो जाता है best finger detection, best finger detection हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर बेस्ट फिंगर डिटेक्शन हो जाएगा। और ये नेटवर्क ग्राफिक्स यहाँ पर आ गया है, इसको आप लोग काट दीजिएगा, इसको मत समझिएगा, ठीक है। ये दूसरा वाला full form यहाँ पर कॉपी हो चुका है, इसको आप इग्नोर कर दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर बी एफ डी का पूरा नाम हो जाएगा बेस्ट फिंगर डिटेक्शन हो जाएगा, ठीक है। और बी एफ टी यूज होता है आपका ए ई पी एस में होता है, मतलब आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम में होता है, जब आप पैसा निकालते हो, ठीक है, आधार कार्ड से। इसके बाद अगला आता है क्रिस, क्रिस का पूरा नाम हो जाएगा सेंट्रल रेलवे इंफॉर्मेशन सिस्टम हो जाएगा, ठीक। अगला है B M P, B M P का पूरा नाम होता है बिट मैप पिक्चर होता है, ठीक है। ये सब पिक्चर की फाइल है, ठीक है। पिक्चर का एक्सटेंशन नेम वगैरह dot B M P, dot J P G, dot इसी प्रकार से लगता है जैसे पी एन जी होता है, ठीक है। आगे है U S, U S B का पूरा नाम क्या है? यू एस बी का पूरा नाम होता है यूनिवर्सल सीरियल बस होता है। और उसी के साथ अगला हमारा आता है एच टी टी पी, इसका पूरा नाम हो जाएगा हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल होता है, ठीक। इसके बाद अगला है F T P, F T P का पूरा नाम है फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। और उसी के साथ अगला है एन टी एफ एस, इसका पूरा नाम होता है न्यू टेक्नोलॉजी फाइल सिस्टम होता है, ठीक। तो इसके बाद अगला जो हमारा आता है ये I F S C code जो होता है उसको हम बोलते हैं इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड बोलते हैं, ठीक है। ये ग्यारह अंकों का अल्फा न्यूमेरिक कोड होता है, अल्फा न्यूमेरिक कोड होता है, मतलब ग्यारह अंक और अक्षर दोनों मिला करके होते हैं, ठीक है। इसी के साथ जो है आ, हमारा जो है क्या अगला जो आता है full form, उसका पूरा नाम है U T R. U T R का पूरा नाम क्या हो जाएगा यहाँ पर यूनिक ट्रांजैक्शन रेफरेंस हो जाएगा, ठीक। उसी के बाद अगला है पैन, पैन का पूरा नाम परमानेंट अकाउंट नंबर होता है, लेकिन कहीं कहीं पर अगर पैन का पैन नेटवर्क की अगर बात आ जाती है तो आप लोग बोलेंगे पर्सनल एरिया नेटवर्क बोलेंगे। अगर नेटवर्क की बात आती है तो पर्सनल एरिया नेटवर्क बोलेंगे। और उस पर्सनल एरिया नेटवर्क के अंतर्गत हमारा आता है ब्लूटूथ आता है और वाईफाई आता है, ठीक है। और ये पर्सनल एरिया नेटवर्क जो होता है ये लैन लोकल एरिया नेटवर्क के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो अगला हमारा आता है ए आई, ए आई का पूरा नाम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होता है, ठीक है। अगला है R P A, R P A का पूरा नाम हो जाएगा रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन हो जाएगा, ठीक। इसी के साथ अगला है H T M L, H T M L का पूरा नाम हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज है। एच टी एम एल लैंग्वेज के द्वारा हम किसका निर्माण करते हैं, वेब पेज का निर्माण करते हैं। और किसी भी वेब पेज का एक्सटेंशन नेम जो होता है वो dot H T M L होता है, इसको भी याद रखिएगा, ठीक है। इसके बाद आता है आई वी आर, इसका पूरा नाम हो जाएगा इंटरेक्टिव वॉइस रिस्पॉन्स हो जाएगा, ठीक है। तो इसी के साथ फिर हमारा जो है ये वीडियो समाप्त होता है। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब।